नमस्कार दर्शकों, YouTube के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेके आई हूँ मकर लगन व मकर राशि के जातकों के लिए। अगर आपका मकर लगन और मकर राशि है तो ऐसी स्थिति में ये वीडियो आपके लिए है। इसमें हम देखेंगे कि देवगुरु बृहस्पति जो 20 नवंबर 2020 को मकर राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं और वहीं मकर राशि में शनि महाराज बैठे हैं। इसका अर्थ यह है कि 20 नवंबर 2020 से मकर राशि में गुरु व शनि की युति हो जाएगी, जो कि 6 अप्रैल 2021 तक चलेगी। इस गुरु व शनि की युति का फल मकर लगन व मकर राशि के जातकों को क्या मिलेगा, इस कुंडली में हम इसी बात का विचार करेंगे। इस वीडियो में आप देखिए, आपके सम्मुख ये मकर लगन की कुंडली है कि जहां आपका पहला भाव है, पहले भाव को कहते हैं मकर, वो एक लगन। लगन में अगर 10 नंबर का अर्थ लिखा हुआ है तो इसका अर्थ है आपका मकर लगन है। और इसी 10 नंबर में अगर चंद्रमा भी बैठा है तो उसका अर्थ है कि आपकी मकर राशि भी है। यानी अगर आपकी कुंडली में ये पोजीशन है कि ये कुंडली अगर आपकी बनी है तो ऐसी स्थिति में आपका मकर लगन और मकर राशि दोनों बनती है कि पहले भाव में 10 नंबर और उसी 10 नंबर में चंद्रमा लिखा है तो आपका मकर लगन और मकर राशि बन जाती है। इनको मैंने थोड़ा अलग अलग बताने की कोशिश करी, ये तो हम खाली मकर लगन लिया और ये मकर राशि ली। मकर लगन में अगर हम बात करें कि इस गुरु व शनि की युति का क्या प्रभाव होगा, 5 नवंबर 2019 से देवगुरु बृहस्पति द्वादश में चल रहे थे मकर लगन के, और देवगुरु बृहस्पति द्वादश में जब चल रहे थे और उनकी दृष्टि थी आपके छठे भाव पर और आठवें भाव पर। 1 2 3 4 5 6 7 8 9, सातवीं दृष्टि छठे भाव पर और नौवीं दृष्टि अष्टम भाव पर थी। द्वादश भाव होता है खर्चों का। गुरु जब बारहवें घर में चलते हैं तो खर्चे बहुत कराते हैं, आपकी व्यर्थ की भागादौड़ी रहती है। छठे भाव का गुरु आपको कई बार कर्जों में डाल देता है और अष्टम भाव का गुरु, अष्टम भाव पे जो गुरु की दृष्टि आती है उससे आपके काम में बाधाएं आती है। कभी कभार आपको कानूनी कोर्ट केसेस वगैरह में ही फंसना पड़ता है। उच्च अधिकारी आपसे नाराज रहते हैं। आप काम में कितनी भी मेहनत करें पर आपको रिजल्ट नहीं मिलता। हर काम में कोई ना कोई बाधा आएगी, चाहे आप जॉब करें या व्यापार करें। तो ये स्थिति मकर लगन के जातकों के लिए चल रही थी। लेकिन अब 20 नवंबर 2020 को देवगुरु बृहस्पति आपके द्वादश भाव को छोड़ देंगे और आपके लगन में आ जाएंगे, जहां पर शनि महाराज ऑलरेडी विद्यमान है, विद्यमान है। तो देवगुरु बृहस्पति आपके मकर में आके नीच भंग राजयोग बनाएंगे शनि के साथ। अब ये जो गुरु की दृष्टि है, गुरु जो यहाँ लगन पर आ गए वो आपके लिए कितने पॉजिटिव हैं। तो सबसे पहले मैं बताऊं कि गुरु पॉजिटिव होते कहाँ हैं। गुरु पॉजिटिव होते हैं गोचर में 2, 5, 7, 9 और 11 में अगर गुरु बैठे हैं तो आप मान लीजिए कि बहुत अच्छा रिजल्ट देंगे। तो इसका अर्थ यह है कि फिर ये लगन में तो पॉजिटिव नहीं है तो क्या रिजल्ट देंगे। यहाँ पर क्या है, गुरु की प्लेसमेंट पॉजिटिव नहीं है पर गुरु की दृष्टियां शुभ हैं। गुरु की पहली दृष्टि पड़ेगी आपके पंचम भाव पर। पंचम भाव होता है कुंडली का त्रिकोण स्थान। त्रिकोण स्थान जिसको लक्ष्मी स्थान कहते हैं, जहां से धन का भी विचार करते हैं, मान प्रतिष्ठा का विचार करते हैं, विद्या बुद्धि संतान प्रेम संबंध सबका विचार करते हैं। तो इनसे रिलेटेड जो चीजें हैं उनमें सब में आपको धन के लिए स्थिति अच्छी होगी, मान सम्मान बढ़ेगा, आप अपमान से बचेंगे। विद्यार्थी वर्ग के लिए समय अच्छा होगा, प्रेम संबंधों के लिए समय अच्छा होगा, संतान का सुख मिल सकता है, संतान प्लान कर सकते हैं, इस तरह के सारे सुख आपको मिलेंगे। आपका सप्तम भाव जो होता है वो दाम्पत्य सुख का होता है और दशम से दशम होने के कारण ये आपका कैरियर से भी जुड़ा है और इससे व्यापार का भी विचार करते हैं। इस पर भी गुरु के संग शनि की भी दृष्टि पड़ेगी, दोनों ग्रह जब इस बात का संकेत देंगे तो इसका मतलब कैरियर में कुछ पॉजिटिविटी बढ़ेगी। और एक आपका भाग्य भाव, उस पर भी गुरु की दृष्टि पड़ेगी। तो यानी इसका मतलब है कि गुरु की दृष्टियां काफी शुभ है, शुभ है, क्योंकि गुरु की दृष्टि को एक अमृत दृष्टि माना गया है कि गुरु की दृष्टि जिस जगह पड़ जाएगी वो ग्रह शुभ हो जाएगा। कई बार तो क्या होता है कि सामने वाला ग्रह अगर नेगेटिव भी है और गुरु की दृष्टि पड़ गई तो वो ग्रह आपको पॉजिटिव रिजल्ट देने लगेगा। तो अभी तक तो क्या था, गुरु की प्लेसमेंट भी नेगेटिव थी और गुरु की दृष्टियां भी नेगेटिव थी, छठा और आठवां भाव यानी ऋण रोग शत्रु का भाव और हमारा विपदाओं का भाव, बाधाओं का भाव, उनसे गुरु कनेक्ट हो रहे थे। लेकिन अब गुरु जो है हमारे पंचम, सप्तम और नवम भाव, यानी दो तो हमारे लक्ष्मी स्थान और एक हमारा केंद्र स्थान, इनसे संबंध रखेंगे तो नेचुरली गुरु की पोजीशन सही आएगी। और यही सेम पोजीशन हमारी मकर राशि में है कि मकर राशि में भी गुरु गुरु बारहवें चल रहे थे, जिसके कारण काम में प्रॉब्लम आ रही थी। अब गुरु लगन पे आ जाएंगे और गुरु की दृष्टि पंचम, सप्तम और नवम पर हो जाएगी, तो जिसके कारण हमारे लिए पोजीशन काफी अच्छी हो जाएगी। अब इसमें देखने वाली बात है कि हमारे लिए पोजीशन पहले से तो अच्छी हो रही है कि पहले से हमारी स्थिति बेहतर हो रही है, लेकिन तब भी क्योंकि गुरु अभी अपनी नीच राशि में है और गुरु अभी लगन पर है, लगन का गुरु जो है आपको काम में कई बार खर्चे वगैरह काफी अधिक करा देता है, तो गुरु की पॉजिटिविटी हमें तीस परसेंट के लगभग मिलेगी। अब ये पॉजिटिविटी हमें कितनी ज़्यादा मिल सकती है इस पर निर्भर करता है कि हमारी दशाएं कितनी अच्छी हैं। अगर हमारी दशाएं जैसे दशमेश शुक्र की हुई, लाभेश मंगल की हुई, या धनेश शनि की हुई, या भाग्येश बुध की हुई, तो ऐसी स्थिति में हो सकता है कि कुछ हमें पॉजिटिविटी हमारी ज़्यादा बढ़ जाए। लेकिन अगर दशाएं हमारी सिंपल हुई, ठीक ठाक चल रही हैं, तो तीस परसेंट के अधीन हम लगभग हम स्वीकार करेंगे कि हमें रिजल्ट अच्छे मिल रहे हैं, क्योंकि गुरु की बहुत अधिक पॉजिटिविटी आपको तब मिलेगी जब छह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को देवगुरु बृहस्पति आपके धन भाव पर चले जाएंगे कुंभ राशि में, तब आपको गुरु की पॉजिटिविटी ज़्यादा मिलेगी। और मकर राशि से भी हम बात करें, अब मकर राशि पे क्या शनि की साढ़े साती चल रही है, क्योंकि यहाँ पर शनि चल रहे हैं इस समय और वो यहाँ पर रहेंगे सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस तक और उसके बाद चले जाएंगे कुंभ राशि में, वहाँ पर रहेंगे मार्च दो हज़ार पच्चीस तक। तो अभी साढ़े साती के फेज में चल रहे हैं, इसलिए मकर लगन और मकर राशि का कॉम्बिनेशन अगर आपका बनता है तो आपको तीस परसेंट के बराबर ही रिजल्ट अच्छा मिलेगा। इसलिए आप जो भी करें, क्या इसलिए मैंने लिखा है कि पहले से बेहतर स्थिति आपके लिए है, कि पहले से बेहतर स्थिति है, आपकी जो काम की परिस्थितियां हैं उनमें सुधार हो जाएगा। धीरे धीरे आपको लगेगा कि आपके काम जो है बनने शुरू हो जाएंगे।
क्योंकि गुरु शनि लगन पर दोनों जगह बैठे हुए हैं, इसलिए आपके विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं, विवाह हो सकता है। गुरु की दृष्टि पंचम भाव पर है, संतान सुख, संतान प्लान कर सकते हैं, संतान से जुड़ी खुशखबरी। विद्यार्थी वर्ग के लिए भी समय शुभ रहेगा, विद्यार्थियों का पढ़ने में मन लगेगा। और साथ ही बारहवां गुरु जो आपको मानसिक परेशानी दे रहा था बिना बात की, वो सब मानसिक परेशानी और टेंशन आपकी खत्म होगी और काम करने में आपका मन लगेगा। साथ ही बारहवें गुरु से खर्चे भी ज्यादा आ रहे थे तो वो खर्चों में कमी होगी। तो मेरा ये मानना है कि कोई बहुत, ये नहीं कह रही कि बहुत बड़ा चमत्कार हो जाएगा मकर लगन के जातक अगर ये सोचें कि ये देवगुरु बृहस्पति मकर राशि में आके बहुत बड़ा चेंज उनके कैरियर में आ जाएगा या कोई बहुत बड़ा जोखिम ले, तो मैं ऐसा जोखिम लेने के लिए नहीं कहूंगी। आप आराम से चलें, आपके काम चलते रहेंगे, बल्कि काम पहले से बहुत बेहतर चलेंगे। लेकिन इस समय भी आप ये 20 नवंबर 2020 से 6 अप्रैल 2021 तक कोई बहुत बड़ी किसी चीज़ का जोखिम ना लें, ना कोई बहुत बड़ा निवेश करें और ना ही जॉब जो आप कर रहे हैं जॉब को करते रहें। जॉब को बदलने के लिए समय सही नहीं है। जब आपका गुरु देवगुरु बृहस्पति जो यहाँ कुंभ राशि में आ जाएंगे 6 अप्रैल 2021 के बाद, तब आप जॉब बदलने का भी डिसीजन लें, क्योंकि गुरु की दृष्टि तब आपके दशम भाव पर होगी। 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो उस स्थिति में आप जॉब बदलें, वो आपके लिए बढ़िया है। मैं आपको जॉब बदलने के लिए इसलिए मना कर रही मना कर रही हूँ कि देवगुरु बृहस्पति जब लगन पर आएंगे तो उनकी दृष्टि आपके पंचम और नवम पर होगी, और पंचम और नवम भाव जब एक्टिव होते हैं तो जातक सीधा सोचता है कि नहीं मैं तो जॉब बदलूंगा। इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ जॉब बदलने का अगर डिसीजन लें तो अपनी कुंडली किसी को दिखा लें, सोच समझकर। आपकी दशाएं भी बहुत पॉजिटिव हो, अष्टक वर्ग में ग्रहों की पोजीशन बहुत अच्छी हो, गुरु और शनि की संख्या 4 से अधिक हो, तो ऐसी स्थिति में तब आप सोचिएगा कि आपको जॉब बदलनी है। तो दर्शकों, यह था मेरा वीडियो कि आपका अगर मकर लगन या मकर राशि का कॉम्बिनेशन है तो आपको 30% के करीब रिजल्ट मिलेगा। आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपका आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, और अगर आपका भी कोई कॉम्बिनेशन है तो मुझे बताइएगा, मैं उसे पूरा करने की कोशिश करूंगी। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।